Hello students, good morning, अपले वीडियो में हमने group बनाना और number लिखना सिखा था, है ना, tens and ones, अभी हम सिख रहे है complete the table, table को complete करना है, तो उसमें सबसे पहले क्या दिया है, one, ten, ten matchsticks का बंच दिया है, ये देखो मेरे पास ten matchsticks का बंच है, तो इसको कैसे लिखेंगे, one, ten, एक बार, ten, तो कितने होंगे, ten, one, ten is equal to ten, तो कैसे लिखना है, तो ये देखो, ये आपको table दिया है, ये table में सब में हमको ten, ten लिखने है, तो पहले, एक standing line और circle, standing line और circle, हैसे ही आपको देखो, ये ten ten लिखने है, ये देखो, मैं ये लिख रही हूँ, आपको भी अपनी textbook में write down करना है, ओके, देखो, वैसे तो ये ten लिखना सब बच्चों को आता ही है, है ना, ये देखो, मैंने ये लिख दिया, अभी क्या आता है, तो one ten and one one, one ten and one one, ये देखो, ये one ten ten है और ये one one है, तो देखो, one ten and one one is equal to eleven, ये मैंने आपको अगली वीडियो में सिखा दाना, one ten and one one, eleven, one ten and two one's, twelve, ऐसे ही है, तो one ten and one one is equal to eleven, तो आपको ये सब बॉक्स में eleven eleven लिखना है, ये देखो, मैं लिख रही हूँ, ओके, आपको क्या करना है, ये eleven अपनी टैक्स बुक में लिखना है, ओके, आपको ये फटा-फटा आएगा, देखो, मैं यहाँ पे लिख रही हूँ, ये देखो, हो गया, है ना, और भी आगे देखते हैं, one ten and two ones, ये देखो, one ten का ये बंच है, ten मैस्टिक्स का, और ये two ones, one two, two ones is equal to twelve, one ten and two ones, one ten and two ones is equal to twelve, तो ये सब बॉक्स इसमें हमको 12, 12 लिखना है, तो 12 कैसे लिखते हैं, one two, twelve, one or two, one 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 ten and two one is equal to twelve, तो 12 को one और बैज में two लिख देना है, one two, twelve, one two, twelve, है ना, आपको भी अपनी टेक्सबुक में लिखना है, टन्द पेज आके दिखते हैं, कम्प्लीट टेबल, टेबल को कम्प्लीट करना है, उसमें है, one ten मेस्टिक्स, ten मेस्टिक का एक ग्रूप है, और ये one, two and three मेस्टिक्स अलग अलग है, तो one ten and three ones is equal to thirteen, तो देखो, ये ten मेस्टिक्स हैं, और ये three अलग-अलग मेस्टिक्स हैं, तो one ten and three ones is equal to thirteen, तो thirteen को कैसे लिखेंगे, one और बाजु में three, तो उसको कहते हैं, थर्टिन, आपको भी अपनी टेक्सबुक में ये देखो, मैं लिख रही हूं, 13, 1, 3, 13, 1, 3, 13, 1, 3, 13, 1, 3, 13, 1, 10 and three ones, thirteen, यह आपको अपनी टेक्स्बुक में लिखना है अभी नेक्स्ट देखो तो उसमें क्या है 110 10 मैस्टिक्स का एक बंच है 110 and 4 मैस्टिक्स अलग-अलग है 1, 2, 3, 4 तो 110 and 4 ones is equal to 14 यह देखो मेरे पास यह 110 है 10 मैस्टिक्स का बंच है और यह 4 अलग-अलग मैस्टिक्स है तो 110 and 4 ones is equal to 14 तो 14 को कैसे लिखेंगे तो 1, 4 110 and 4 ones 1, 10 and 4 ones is equal to 14 आपको ये मैं जैसे बोल-बोल के लिख रही हूँ आपको भी वैसे ही बोल-बोल के लिखना है तो आपको जल्दी याद रह जाएगा अभी हम next देखते हैं तो उसमें क्या है? तो one ten and five ones है ना? ये देखो मेरे हाथ में एक मैस्टिक्स है one ten है ten मैस्टिक्स मैस्टिक्स है और दुसरे हाथ में five अलग-अलग मैस्टिक्स है इसका बंच हमने नहीं बनाया क्योंकि ten का ही बंच बनता है ना? तो ये देखो ये five ones है तो one ten and five ones is equal to fifteen one ten का बंच है और five अलग-अलग है तो fifteen one ten and five ones is equal to fifteen तो आपको भी ये लिखना है 1, 5, 15 1, 5, 15 1, 5, 15 1, 10, 5, 1s, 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 15 यह मैंने जैसे अपनी टेक्सबुक में लिखा है आपको भी अपनी टेक्सबुक में यह लिखना है ओके यह वन टेन टू वन यह सब आपको समझ में आया ना ओके यह आपको घर बे भी यह मैंस्टिक्स लेके अपने पैरेंट्स के साथ बैठके करना है ओके अकेले मत करना पैरेंट्स को साथ बीठाना और यह मैंस्टिक मैंने जैसी काउंट की वैसे ही काउंट करके सिखना है और ये सब आपको अपनी टेक्सबूक में लिखना है नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे बाई